Hi friends, welcome to my channel. आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ मसाला वेजिटेबल ओट्स की रेसिपी। ये परफेक्ट रेसिपी है breakfast, लंच और डिनर के लिए, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम पैन में डालेंगे ऑयल या घी, जो भी आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। तो इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है, दो बड़े चम्मच काफ़ी हैं। जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो मैंने यहाँ पे एक छोटे साइज़ की प्याज ली थी जिसको बिल्कुल बारीक कट कर लिया है, ये डाल देंगे। आप चाह अगर चाहें तो इसमें लहसुन या अदरक भी डाल सकते हैं, लेकिन वो आपको यहाँ पे प्याज से पहले डालना होगा। पहले आपको लहसुन और अदरक को भून लेना है, उसके बाद इसमें प्याज डालनी है। लेकिन उन दोनों का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, इसलिए मैं इसमें खाली प्याज डाल रही हूँ। प्याज को हल्का सा भूनने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसी के साथ डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई गाजर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई बीन्स, थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। तो आप इसमें सब्जियां अपने मनपसंद हिसाब से डाल सकते हैं, जो भी सब्जियां आपको पसंद है। अब इन सब्जियों को हमें हल्का सा पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। तो इसके ऊपर ना दो चुटकी हम नमक डाल देंगे, जिससे ये सारी सब्जियां जल्दी से पक जाएं। गैस यहाँ पे आपको मीडियम फ्लेम पे रखनी है। बस एक से डेढ़ मिनट लगेगा इन सब्जियों को हल्का सा पकाने में। और जब एक से डेढ़ मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। तो यहाँ पे टमाटर थोड़े से ज़्यादा यूज़ करें, मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, ये डाल देंगे। इससे क्या है, ये मसाला ओट्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। अब टमाटर को थोड़ा सा पका लेते हैं तब तक जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। एक से डेढ़ मिनट बाद आप देखेंगे यहाँ पे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और आप इस तरीके से मैश करेंगे तो ईजीली मैश हो रहे हैं। अब इसमें हम डालेंगे बाकी सारे मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधा छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर डालेंगे एक चौथाई चम्मच। और इसमें जो लाल मिर्च हम डाल रहे हैं वो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप चाहें तो बिना लाल मिर्च के भी इन्हें बना सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और अब इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे ये मैगी मसाला का पूरा एक पाउच, जो बड़े वाला पाउच आता है ना मैजिक मसाला, वो हम इसमें डालेंगे एक पाउच। तो इसे इसमें मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो दो पाउच भी डाल सकते हैं, लेकिन एक पाउच काफ़ी है दो से तीन लोगों के लिए अगर आप ये बना रहे हैं तो। अब आप देखेंगे फिर से टमाटरों को इस तरीके से आप मैश करेंगे तो बहुत ही आसानी से सारे टमाटर इसमें मैश हो गए हैं। और अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी हमें कितना डालना है ये देख लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक छोटी सी कटोरी ली है, तो ये मैं चार कटोरी इसमें पानी डालूंगी। मतलब जितने आपको ओट्स लेने हैं उसका चार गुना आपको पानी डालना है। आप किसी भी कप से, कटोरी से, किसी से भी नाप सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चार कटोरी ये पानी डालूंगी। और अब मीडियम फ्लेम पे हम पानी में एक उबाल आने देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम भी कर सकते हैं, बस एक उबाल इसमें ले आएंगे। और जैसे आप देखेंगे पानी में अच्छा सा उबाल आ गया है। अब इसमें हम डालेंगे ओट्स। तो मैंने यहाँ पे प्लेन वाले ओट्स लिए हैं, ये बहुत ही ईजीली आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको मसाला ओट्स लेने की ज़रूरत नहीं है, प्लेन ओट्स लेने हैं और वो इसमें डाल देने हैं। मैंने यहाँ पे एक कटोरी डाला है, मतलब आधा कप अगर आप ये ले रहे हैं ओट्स, तो इसका दो कप इसमें आपको पानी डालना है। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा पतले हो जाएंगे और अगर आप पानी कम डालेंगे तो ये फिर काफ़ी गाढ़े बनेंगे, वो भी टेस्टी नहीं लगते। अब आप देख सकते हैं इसमें एक उबाल अच्छे से आ गया। अब गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसे ढक के पकाएंगे दो से तीन मिनट तक। बीच बीच में इसको चलाते भी रहेंगे। तो अभी ढक देते हैं और दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे यहाँ पे ये मसाला ओट्स बनके रेडी हैं। आप देख सकते हैं ढक के ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी। अगर आप breakfast के लिए, लंच के लिए, डिनर के लिए सोच रहे हैं ना, लाइट भी है और साथ ही में हेल्दी भी है। अब लास्ट में इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। मिक्स करेंगे और ये लीजिए यहाँ पे ये मसाला वेजिटेबल ओट्स बनके हमारे रेडी हैं। बिल्कुल मैगी जैसा इसमें टेस्ट आएगा। आप बच्चों को भी ये दीजिए, बच्चों को ये बहुत पसंद आएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और कौन-कौन इस तरीके से मसाला ओट्स घर में बनाता है ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आज की मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर ना करते हुए जल्दी से rita's tadka के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आपके लिए मैं बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेके आ रही हूँ। तो जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।